ये सच्ची घटना है वर्ल्ड वार टू खत्म होने से तीन महीने पहले की, जहां जर्मनी अमेरिका से हार रहा था। इसी समय कमांडर डॉन अपने फ्यूरी टैंक के साथ आगे बढ़ रहा था, तभी रास्ते में एक ब्लास्ट होता है जिससे इनके टैंक की चैन टूट जाती है। तो इनका साथी इसे ठीक करने लगता है। डॉन नॉर्मन से कहता है कि तुम पहाड़ी पर जाकर नजर रखो, अगर कोई जर्मन सेना यहाँ आती है तो हमें तुरंत खबर करना। नॉर्मन जब पहरा दे रहा था तो उसे जर्मन सेना दिखाई देती है, तो वो जल्दी से इन लोगों को बताता है कि जर्मन फौज हमारी ओर बढ़ रही है। तो डॉन कहता है कि तुम सब यहाँ से जाओ, मैं अपना टैंक छोड़कर नहीं जा सकता। तो बाकी लोग भी यही रुक जाते हैं। अब ये लोग अपने टैंक के आसपास लाशें रखकर आग लगा देते हैं ताकि जर्मन को लगे कि यहाँ कोई जिंदा नहीं बचा। जर्मन सिपाही टैंक का ढक्कन खोलता है तो ये उसे मार देते हैं। फिर ये लोग अपने टैंक से सैकड़ों जर्मन सैनिक मार गिराते, पर ये पांच लोग कहाँ तक खराब टैंक से जर्मन का सामना करते, तो इनमें से चार लोग शहीद हो जाते हैं। इन पांच सिपाहियों ने फ्यूरी टैंक के साथ वो जंग लड़ी थी जिससे इनका नाम आज भी इतिहास में दर्ज है।